नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश बात सेहत की। मैं हूं आपके साथ शिल्पा तोमर। देश में कोरोना वायरस से बचाव के लिए शुरू हुए Vaccination कैंपेन को एक साल पूरा हो गया है। 16 जनवरी 2021 से अब तक वैक्सीन की 157 करोड़ डोजेज लगाई जा चुकी है। कोरोना वायरस से लड़ाई में वैक्सीन को ही सबसे बड़ा हथियार माना गया। वैक्सीन वो सुरक्षा कवच है जो कोरोना से हमें बचाने में हर संभव मदद करती है। स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक तकरीबन 64.31% यानी कि 65 करोड़ 21 लाख लोगों को दोनों डोजेज लग चुकी है। वहीं 79.16% यानी कि तकरीबन 90 करोड़ 41 लाख लोग सिंगल डोज भी लगवा चुके हैं। इस तरह 10 करोड़ 99 लाख लोगों को एक भी डोज अब तक नहीं लग पाई। 25 करोड़ 19 लाख लोगों को अभी दूसरी डोज दी जानी बाकी है। देश में कोरोना वायरस जिस तरह से एक बार फिर से अपने नए वेरिएंट के दम पर पैर पसारता हुआ नजर आ रहा है, तीसरी लहर की लड़ाई में वैक्सीन कहीं ना कहीं कारगर साबित हो रही है। दूसरी लहर की तुलना में इस बार मृत्यु दर बहुत कम है। एक्सपर्ट्स का मानना है तीसरी लहर में वैक्सीन का असर देखा जा रहा है, जहां लोग कोरोना से संक्रमित तो हो रहे हैं लेकिन उनकी जान पर नहीं बन पा रही है और ये अच्छी बात है। इसलिए बार बार लोगों से दरख्वास्त की जा रही है कि जिन लोगों को अब तक वैक्सीन नहीं लगी है वो खुद से सामने आए, जल्द से जल्द अपनी वैक्सीन लगवाए। इसलिए अगर आपने भी अब तक वैक्सीन नहीं लगवाई है तो आप भी जल्दी से अपनी वैक्सीन लगवा लें। वैक्सीन के कितने फायदे हैं आज हम ये जानेंगे। और भारत में जिस रफ्तार से वैक्सीन लगाई जा रही है, क्या हम दुनिया के कई देशों के मुकाबले अपनी लोगों की सुरक्षा में अब भी पीछे हैं? क्या कुछ किए जाने की अब भी आवश्यकता नजर आ रही है? आज होगी इन्हीं तमाम सवालों के इर्द गिर्द हमारी चर्चा। और आज पूरा एक साल हो चुका है, यानी कि आज ही के दिन पिछले साल 16 जनवरी 2021 को देश में बड़े स्तर पर, बड़े पैमाने पर Vaccination अभियान की शुरुआत हुई थी और आज एक साल बाद हम कहां पहुंचे हैं, आज इस पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ एक खास पैनल जुड़ा हुआ है। पैनल का मैं तारुफ आपसे करवा देती हूं। हमारे साथ इस समय डॉक्टर DR राय, पूर्व वाइस प्रेसिडेंट है IMA के, वो जुड़ चुके हैं। बहुत स्वागत है सर आपका। और दीपक साहू, वरिष्ठ पत्रकार भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। चर्चा की शुरुआत सबसे पहले दीपक साहू जी आपके साथ। एक साल हो चुका है, इस एक साल में हमने क्या खोया, क्या पाया? 157 करोड़ लोगों को डोजेस लगाई जा चुकी है, ये कितनी बड़ी उपलब्धि है हमारे देश के लिए और खास तौर पर कोरोना की इस तीसरी लहर के दरमियान।
बिल्कुल, ये हमारे लिए बहुत बड़ी उपलब्धि है। 157 करोड़ लोगों को हमने वैक्सीन जो है लगाई है और आपने अभी बताया कि 64% जो है, 64% लोगों को फुल वैक्सीनेटेड लोग जो है हो चुके हैं।
हम्म हम्म
आज हम देख रहे हैं थर्ड वेव हमारे बीच चल रही है। थर्ड लहर में जो है आपने देखा होगा डेथ जो है बिल्कुल कम हो रही है और एक माइनर सिम्टम से पेशेंट गुजर रहे हैं और 2 से 4-5 दिन में पेशेंट ठीक भी हो जा रहे हैं।
हम्म
तो इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी हमें मिली है और ये सिर्फ और सिर्फ किसकी बदौलत हुआ है, एक वैक्सीन को लेके वैक्सीनेटेड हो चुके हैं, जिसकी वजह से हमें सिम्टम जो है बहुत कम आ रहे हैं और पेशेंट जल्दी क्योर हो रहा है।
जी हम्म हम्म
सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी इसका जो क्वारंटाइन पीरियड है वो भी 7 डेज कर दिया है और देख रहे हैं इसमें हमें मिली है देखने को और ऐसा हो रहा है और अच्छा है और इससे बच भी रहे हैं लोग। और मैं तो जो सभी लोगों से यही कहना चाहूंगा, जिनको अभी वैक्सीन नहीं लगी है या फिर जिन्होंने सिंगल डोज लगवाई है वो अपनी VACCINATION को कंप्लीट कर ले, क्योंकि इसका इतना अच्छा रिजल्ट हमें देखने को मिल रहा है कि आज हम कम अफेक्टेड हो रहे हैं और तुरंत जो है इससे ठीक हो जाते हैं और जो Omicron का जो वेरिएंट है वो हम पे हैवी हो नहीं पा रहा है। कुछ कुछ लोगों ने ऐसी लापरवाही कर रखी है कि सिंगल वैक्सीन लगवाई हुई है, उसकी जो सेकंड डोज में गैप कर दिया है, तो उस गैप को तुरंत, उसको गैप को नहीं करना चाहिए था और वो अपनी वैक्सीन जो है लगवा ले।
हाँ,
और कुछ विलेज एरियो में ऐसा भी देखने को मिल रहा है कि लोगों का मानना यह है कि इससे इनफर्टिलिटी हो जाएगी या इससे डेथ हो जाएगी, कुछ कुछ ऐसा देखने को मिल जाता है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं ऐसे सभी लोगों से कहना चाहूंगा कि कुछ भी नहीं है, सब कुछ फिट एंड फाइन है, कोई इससे डेथ नहीं होती, कोई इससे कोई इनफर्टिलिटी ऐसी कुछ चीज नहीं आती है।
जी हम्म
तो वैक्सीन प्रॉपर वे में लगवा ले, जिससे कि आप भी बचे रहे, आपका परिवार बचा रहे और जो हमारा देश है वो कोविड-19 फ्री जल्दी से जल्दी हो सके। तो हमारा इसमें सहयोग दे, गवर्नमेंट तो दे ही रही है।
बिल्कुल बिल्कुल। डॉक्टर DR राय, आपकी ये राय बहुत महत्वपूर्ण है। दीपक साहू जी, अगर मेरी आवाज आप तक पहुंच पा रही हो तो अब मैं आपसे सवाल लेना चाहूंगी, जानना चाहूंगी, ये 1 साल VACCINATION अभियान का आप किस तरह से देख रहे हैं, आपका विश्लेषण इस पर क्या कहता है? क्या जिस हिसाब से हमें चलना चाहिए था बिल्कुल अप्रोप्रिएट तरीके से हम आगे बढ़े, या फिर कहीं कोई गुंजाइश बाकी थी जो आगे पूरी हो जानी चाहिए, क्योंकि इस समय तीसरी लहर पीक पर आती जा रही है?
ये उपलब्धि ना होती।
हाँ।
हमने देखिए 2000 के अंदर जिस वक्त कोरोना ने दस्तक दी उस वक्त हमारा देश बिल्कुल प्रिपेयर्ड नहीं था। हमारा देश तो कहूँ, वर्ल्ड की कोई भी देश भी प्रिपेयर्ड नहीं था। अचानक एक बीमारी ने आके हमको घेरा जिसके बारे में किसी को कुछ पता नहीं था। हिट एंड ट्रायल से हमने उसका इलाज किया और आप देखिए उस एक साल के दौरान हमने कितना खोया। हमारे पास उसका RT-PCR test करने की सिर्फ 2 लेबोरेटरियां होती थी।
हम्म
उसके बाद धीरे धीरे करते करते आज 2,500 हजारों पे पहुंच गई है।
हम्म
टेस्ट करने की क्षमता हमारी बढ़ गई है। अब 2021 को, यानी कि 2021 के अंदर जब 16 जनवरी को हमने VACCINATION किया, ये सबसे बड़ी उपलब्धि हमारी रही।
हम्म
और उस वक्त प्रधानमंत्री जी ने कहा कि हमको सुरक्षा कवच अगर देगा तो ये VACCINATION देगा।
हम्म
ये बिल्कुल ठीक है।
हम्म
अगर ये VACCINATION ड्राइव चालू न की जाती तो अगर सेकेंड वेव के अंदर जो हमको भुगतना पड़ा, अगर ये उस वक्त पहले हो जाती तो शायद कम पड़ते।
हम्म
लेकिन अगर आप कंपेयर करें दूसरे देशों से जो कि वेल डेवलप्ड है, फुली डेवलप्ड है और एडवांस कंट्रीज हैं, वो भी वो कुछ नहीं कर पाई जो कि हिंदुस्तान में हम लोगों ने, हमारे डॉक्टरों ने और हमारी सरकार ने और हमारे हेल्थ वर्कर्स ने करके दिखा दिया।
हम्म हम्म हम्म
157 करोड़ का आंकड़ा कोई आसान बात नहीं है कहना। इसको लगाने के लिए कितनी मैन पावर की जरूरत होती है, कितने सोर्सेज लगाने पड़ते हैं, लेकिन सरकार ने वो भी करके दिखा दिया।
बिल्कुल। हम्म
लेकिन उसके अंदर जो कुछ लापरवाही हुई है वो हमारी जनता की तरफ से हुई है। कुछ नेताओं ने, कुछ पॉलिटिकल पार्टीज ने ऐसी भ्रामक स्थितियां बना दी कि अगर आप वैक्सीन लगाओगे तो आपको ये हो जाएगा, आपको वो हो जाएगा, आपको ऐसे होगा, आपको वैसे होगा।
हम्म
तो ये मैं कहूंगा जो इस प्रकार की बात करने वाले वो देश के दुश्मन तो हैं ही, वो समाज के सबसे बड़े दुश्मन है।
हम्म
क्योंकि जो अगर वो किसी को कोई आदमी उनको फॉलो करता तो वो अपने अपने एक कहना चाहिए कुआं खोद रहा है, लेकिन उनको शर्म नहीं आई ये कहते हुए।
बिल्कुल। हम्म
दूसरी बात ये मान के चलिए कि अगर कोई डॉक्टर कभी भी वो चीज को पास नहीं करेगा, पेशेंट को नहीं लिखेगा जो उसके मरीज के लिए हानिकारक होगी।
हम्म हम्म
ये चीज दिमाग में रखनी थी। इन भ्रामक स्थितियों से हमारी VACCINATION बीच में थोड़ी डिले हो गई, लेकिन आप थोड़ी देर के लिए सोचिए, 1 करोड़ VACCINATION एक दिन में लगाना, ये भी उपलब्धि अगर करके दिखाई तो हिंदुस्तान ने करके दिखाई है।
हम्म
तो मैं कहूंगा कि हमारी उपलब्धियां हैं, हमको इसके तरफ सोचना नहीं चाहिए।
हम्म
लेकिन आज की तारीख में मैं जरूर कहूंगा कि ये जो थर्ड वेव आई है, आप देख लीजिए हमारे इस वक्त नंबर, कोई इन्फेक्शन रेट बहुत ज्यादा तेज है पहले उसके अंदर, लेकिन सीवियरिटी नहीं है।
हम्म
और सीवियरिटी जो हो रहे हैं, देखिए एक पॉजिटिव के साथ मैं मान के चलता हूँ 8 या 10 एसिम्टोमेटिक पॉजिटिव होते हैं, घर में 2-3 दिन खांसी जुकाम होता है, अपने आप ठीक हो जाते हैं।
हम्म
अगर ये स्थिति हम सेकेंड वेव के अंदर देखते तो क्या हालत थी, अस्पताल भर गए थे, ऑक्सीजन की कमी थी, दवाइयों की कमी थी।
हम्म हम्म
आज हमारे पास किसी चीज की कमी नहीं है। सरकार ने तीसरी वेव को दिमाग में रखते हुए अपने आईसीयू बेड्स बढ़ा दिए, अपने आइसोलेशन बेड बढ़ा दिए, क्वारंटीन करने की चीजें बढ़ा दी, मेडिसिन का करा दिया, ऑक्सीजन के प्लांट लगा दिए, ये सोच के कि अगर सेकेंड वेव में जो हमको भुगतना पड़ा है, थर्ड वेव में ना भुगतना पड़े, हर तरफ से हमने किया है।
हम्म
तो अगर आप उपलब्धि कहेंगी, हमारा देश आज वर्ल्ड के अंदर नंबर 1 पर है।
हम्म हम्म
क्रिटिसाइज करने वाले घर में ही बैठे हैं, दूसरा कोई नहीं कर पाएगा। मैं फिर आपसे कह रहा हूं, हमारे सरकार और हमारे डॉक्टर कम्युनिटी बधाई के पात्र हैं कि उस बीमारी से लड़ रहे हैं और जनता हमको सहयोग दे रही है।
जनता सहयोग दे रही है और ये सबसे महत्वपूर्ण है। ऐसे में दीपक साहू जी, ये तो मान लिया जाए क्या कि दूसरी लहर में जिस तरह से जबरदस्त तबाही हमने देखी, बड़ी संख्या में लोगों की जान गई, ये VACCINATION का ही असर है कि तीसरी लहर में लोग संक्रमित तो हो रहे हैं लेकिन अस्पताल तक जाने का, ऑक्सीजन सिलेंडर तक की नौबत नहीं आ रही है या उनकी जान पर नहीं बनवा रही है। ये अच्छी बात है। ऐसे में हमें इससे क्या सबक लेना चाहिए कि जिन लोगों ने अब तक वैक्सीन नहीं लगवाई वो भी जल्द से जल्द अपनी वैक्सीन की डोज ले ले।
बिल्कुल ठीक बात है। ये आज थर्ड वेव के अंदर इतने केसेस आ रहे हैं, जैसे आज 2.5 लाख पर डे के समथिंग केस चल रहे हैं। और आप इसको लिंक करिए कि जब सेकंड जो लहर थी उसके अंदर जब ये केस थे तो इतनी मौतें हो रही थी कि 4 से 5 हजार लोग पर डे उसमें डेथ उसमें हो रही थी।
हम्म हम्म हम्म
आज सिम्टम बहुत कम दिखते हैं, पेशेंट आते हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से ही पेशेंट को देख रहे हैं हम, और लगभग मैं तो ये कहना चाहूंगा कि 95% लोगों के अंदर ओमिक्रॉन के सिम्टम्स हैं, क्योंकि देखो वैसे तो नहीं पता लगा सकते, लेकिन सिम्टम से हम कुछ ना कुछ आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि person is affected by Omicron then या डेल्टा, क्योंकि इसके अंदर बॉडी एक और हेडेक मिलता है।
हम्म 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 हम्म।
और ऐसा मैं देख रहा हूं कि 3 से 4 दिन में पेशेंट जो है बिल्कुल ठीक हो रहा है। और ज्यादा अब देखो इसी को देखते हुए होम आइसोलेशन की प्रक्रिया 7 दिन की कर दी, कोई सिम्टम कम है, जल्दी ठीक हो रहे हैं और डेथ।
ये तो अच्छी बात है, लेकिन दीपक साहू जी दूसरी तरफ एक और तस्वीर जो देखने को मिल रही है वो ये कि लोग ठीक है होम आइसोलेशन में 3 से 4 दिनों के अंदर ठीक हो जा रहे हैं, लेकिन वो जब संक्रमित हो रहे हैं तो वो RT-PCR test से कहीं ना कहीं घबरा रहे हैं, डर रहे हैं, बुखार आते ही तुरंत आइसोलेट हो जा रहे हैं। हालांकि उन्हें आप क्या कहना चाहेंगे कि पहले उन्हें RT-PCR कराना चाहिए ताकि अगर वो वायरल मानकर चल रहे हैं या सिंपल बुखार मानकर चल रहे हैं तो ऐसा ना हो जब तक उन्हें पता लगे कि वो वाकई में कोरोना के संक्रमण की जद में थे तब तक काफी देर हो चुकी हो और उनसे उनके परिवार के अन्य लोग संक्रमित हो चुके हों।
थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट मैं करना चाहता हूं।
हाँ।
आजकल देखो ठंड ज्यादा है, क्योंकि इसमें कॉमन कोल्ड होना भी स्वाभाविक है, तो फीवर, कॉमन कोल्ड में जनरली पेशेंट को क्या देखने को मिलेगा, फीवर, कफ, कोल्ड, बस इन ये 3 सिम्टम्स जो है देखने को मिल जाते हैं।
हम्म हम्म
लेकिन ओमिक्रॉन के अंदर, ओमिक्रॉन के स्पेशल फीचर मैं बताऊंगा आपको, जिनसे डायरेक्टली आइडेंटिफाई हो जाएगा कि हाँ ये कोविड है, और आप टेस्ट भी कराओगे तो 99.9% मैं कहता हूं कि आप पॉजिटिव उसके अंदर शो हो जाओगे। इसमें सिम्टम्स क्या है, बॉडी एक, सीवियर बॉडी एक मान सकते हो, और हेडेक भी इसमें सीवियर होता है, और लोअर बैक एक, पीठ की दर्द, पीठ में मतलब बैक पोर्शन के अंदर सीवियर पेन जो है देखने को मिलता है। ठंड के साथ बुखार आएगा, फीवर विद चिल्स, ये एक स्पेशल इसके सिम्टम्स हैं और साथ में जुकाम होगी, कोल्ड होगा और थोड़ी बहुत खांसी भी होगी। ये सिम्टम्स अगर किसी भी पेशेंट में दिखते हैं तो तुरंत अपने आप को आइसोलेट करना है सबसे पहले, और आइसोलेट करके अगर सुविधाएं हैं, अगर वो RT-PCR करा सकते हैं तो करा लें, अगर सुविधा नहीं है तो अपना आइसोलेट होके डॉक्टर से कंसल्ट कर ले और अपना ट्रीटमेंट वहीं की वहीं ले ले, जिससे कि उसके घर वाले उससे इन्फेक्टेड ना हो, उसके पड़ोसी उससे इन्फेक्टेड ना हो और बाहर के जो लोग हैं उससे इन्फेक्टेड ना हो। तो ये चीज मैं इसमें कहना चाहूंगा। इस सिम्टम्स जो मैंने बताया, बॉडी एक, हेडेक सीवियर और फीवर विद चिल्स, ठंड के साथ बुखार आता है इसके अंदर, और साथ में कफ और कोल्ड अगर दिखता है किसी भी पेशेंट को तो अपने आप को आइसोलेट करके ट्रीटमेंट ले, जिससे कि घर वाले भी अफेक्टेड ना हो और आप भी जो है इससे जल्दी से जल्दी ठीक हो सको।
हाँ,
अगर पॉसिबिलिटी है आपके पास टेस्ट कराने की, RT-PCR कराने की, तो तुरंत जाके या तो किसी भी सरकारी हॉस्पिटल में, डिस्पेंसरी में जाके करा ले।
हाँ,
अगर सुविधा है तो प्राइवेट से भी आप इसका अपना टेस्ट करा के आइसोलेट होके किसी भी डॉक्टर से होम आइसोलेशन में ट्रीटमेंट ले सकते हो, ऐसी इसमें सुविधा है तो वो करें, जिससे कि सभी देशवासी इससे बचे रहे और जल्दी से जल्दी ये ठीक हो सके।
ठीक है, इस बात का लोगों को ध्यान रखना होगा। डॉक्टर राय, अब मैं आपसे जानना चाहूंगी कि 1 साल से हमारा ये VACCINATION अभियान चल रहा था, आप किस तरह से इसे देख रहे हैं सर? क्या इसमें और ज्यादा स्पीड लाने की आवश्यकता थी या हम हमारी पॉपुलेशन के हिसाब से बिल्कुल सही स्पीड के साथ चल रही हैं? क्योंकि ऐसा ना हो जल्दबाजी के चक्कर में कहीं कोई गड़बड़ी हो जाए।
शिल्पा जी देखिए, 135 करोड़ की देश जो है, बहुत कहना बोलना बहुत आसान है, लेकिन उसको मैनेज करना कितना मुश्किल होता है। अगर आप अपने देश की देखिए, आज वर्ल्ड के अंदर हमारे देश को डेवलपिंग कहा जाता है, उसकी इकोनॉमी के हिसाब से भी तो 7-8 नंबर, लेकिन जो डेवलप कंट्रीज हैं, यूरोप को ले लीजिए, अमेरिका को ले लीजिए, ब्रिटेन को ले लीजिए, कनाडा को ले लीजिए, उनके यहाँ VACCINATION की दर कहाँ तक पहुंची है? कहीं उनके दोनों डोज की किसी की 50% है, किसी की 60% है।
हम्म
हमारे यहाँ कम से कम 70, 69, 65% दोनों वैक्सीन डोज लग चुकी है, 90% तक फर्स्ट डोज लग चुकी है।
हम्म
कुछ लोग जो है 15% जो बचे हैं जिनको कोई भी डोज नहीं लगी है। और उसके बावजूद हमारे देश ने दूसरे देशों को जिनको की वैक्सीन की जरूरत थी उसको सप्लाई भी किया है।
हम्म हम्म
आप बीच में देखेंगे एक दिन के अंदर हमारा टारगेट 1 करोड़ को पार कर गया। 1 करोड़ वैक्सीन से लगाना पर डे, ये कहना बहुत आसान है, लेकिन कोई देश नहीं कर पाया, सिर्फ हिंदुस्तान ने करके दिखा दिया।
हम्म
हमें गर्व होना चाहिए इस बात के ऊपर और इसकी और नुक्ताचीनी ना निकाल के। लेकिन हम यही कहेंगे, जो लोग वैक्सीन से अभी तक बचे हुए हैं, कृपा करके वैक्सीन लगाइए।
हम्म
अपने आप को बचाइए, अपने परिवार को बचाइए। जैसे डॉक्टर दीपक साहू ने बोला कि ये कोल्ड का टाइम है, बिल्कुल ठीक कहा उनने।
हम्म हम्म हम्म
और इस वक्त कंफ्यूजन बहुत हो जाता है, आदमी सोचता है मुझे छींकें आ रही है, मुझे थोड़ा बुखार हो गया, क्या जरूरत है मेरे को करने की, घर बैठ जाए।
हम्म हम्म
ठीक है, अगर 3 दिन अगर आप माइल्ड पैरासिटामोल वगैरह खा के ठीक हो जाते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन अगर आप देखते हैं कि बहुत ज्यादा परेशानी हो रही है, कृपा करके अपना टेस्ट जरूर कराएं, लेकिन आइसोलेट तो अपने आप को कर ही दें।
हम्म
उससे क्या होगा कि आप भी बचे रहेंगे और आपका परिवार भी बचा रहेगा। और रहा सवाल की
157 करोड़ डोज लगाई जा चुकी है। ऐसे में डॉक्टर दीपक साहू, उत्तर प्रदेश के खास तौर पर बात करें तो हमारे देश में सबसे बड़ा सूबा है, सबसे ज्यादा जनसंख्या यहाँ उत्तर प्रदेश के अंदर है और 22 करोड़ 90 लाख लोगों को यहाँ पर वैक्सीन की डोज लगाई जा चुकी है। ऐसे में यूपी को इस जंग में, इस अभियान में कोरोना के खिलाफ किस हद तक क्रेडिट दिया जाए, यहाँ की सरकार को किस हद तक सराहा जाए? क्योंकि अगर उत्तर प्रदेश में 22 करोड़ 90 लाख लोगों को वैक्सीन नहीं लग पाती तो अंदाजा लगाया जा सकता था कि हम आज कहां होते और कितने क्रिटिकल सिचुएशन पर खड़े होते।
हाँ बिल्कुल, देखो आपने ठीक बात कही है। यूपी में जो है 22 करोड़ पॉपुलेशन है, इतनी तो एक देश की पॉपुलेशन होती है और इतने बड़े पॉपुलेशन में वैक्सीनेटेड करना एक चुनौती है।
एग्जैक्टली। हम्म
और फिर भी इस गवर्नमेंट ने, हमारी जो गवर्नमेंट है उन्होंने कर दिखाया। हमारे डॉक्टर्स ने, हमारे स्टाफ ने, मेडिकल पैरामेडिकल स्टाफ ने दिन रात मेहनत करके इसको कंप्लीट किया, लोगों को एक क्रिटिकल कैटेगरी में जाने से बचा लिया। हमने जो सेकंड वेव के अंदर जो ट्रेजेडी देखी, जो लोग एक एक मेडिसिन को तड़प रहे थे, ऐसा भी मैंने देखा था, एक एक मेडिसिन कि सर डॉक्टर साहब एक मेडिसिन हमें दे दीजिए जिससे हम ठीक हो सके, ऐसे ऐसे पेशेंट हमारे पास आए थे। तो आज ये सब इसी कारण से है।
हम्म
मैं तो यूपी की बात करना चाहूंगा, यूपी में भी ऐसे कई जगह हैं जहां पर, क्योंकि वो गांव विलेजेस का एरिया, कुछ गांव है, कुछ थोड़े से एजुकेटेड लोग नहीं है जिनको वैक्सीन के बारे में नहीं पता है, तो अगर सोचो वहां वैक्सीन नहीं लगती तो वह, और वहां पर मेडिसिन की भी क्वालिटी जो है नहीं पहुंच पाती, कहीं ना कहीं अभाव है मेडिसिन का।
हम्म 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 हम्म
कुछ कुछ गांव की मैं बातें कर रहा हूँ यूपी के अंदर, तो वहां अगर सोचो वैक्सीन नहीं लगती तो इस वेव के अंदर, ओमिक्रॉन के अंदर कितनी वहां पर भी डेथ होती।
हम्म
तो इससे आज जो है सभी बच गए हैं और सब एक अपना एक नॉर्मल जीवन जी रहे हैं।
हम्म
अब सिम्टम भी आते हैं तो कफ एंड कोल्ड के और फीवर के, तो उसको 2-3 दिन में वो जल्दी ठीक हो रहे हैं।
हम्म
तो वैक्सीन is the must, बहुत बढ़िया है इसका भी, लेकिन अब बूस्टर डोज भी दी जा रही है, कहीं ना कहीं थोड़ा सा अफेक्ट कम हो जाता है।
हम्म
तो ऐसा है, वैक्सीन का तो रोल चलता रहेगा, साथ में मास्क तो सबसे बड़ी वैक्सीन है।
हम्म
कहीं भी वैसे तो मैं कहूंगा कि इस टाइम ज्यादा भीड़ वाली जगहों पे ना जाएं। अगर जाते भी हैं तो मास्क लगाएं। मास्क सबसे बड़ी वैक्सीन है जो आपको सभी चीज से बचाएगी, आपको भी बचाएगी और दूसरे लोगों को इन्फेक्ट होने से बचा देगी।
ठीक है, बिल्कुल। VACCINATION और उसके बाद फिर प्रिकॉशन, ये दोनों ब्रह्मास्त्र लोगों के हाथ में हैं जिनका उन्हें इस्तेमाल हर हाल में करना होगा अगर कोरोना के खिलाफ इस जंग को जीतना है तो। डॉक्टर राय आपके पास आते हुए, सर देखा जाता है अमूमन जब भी लहर का कहर मचना शुरू हो जाता है तो सबसे पहले जो कोसा जाता है वो आम लोगों को कोसा जाता है। जब पाबंदियां लगाई जाती है सबसे पहले आम लोगों पर लगा दी जाती है, तमाम तरह की उनके लिए शेड्यूलिंग्स अलग कर दी जाती हैं, उन्हें क्या करना है क्या नहीं करना है, कैसे उन्हें कर्फ्यू का पालन करना है, वो सारी बातें उन्हें बता दी जाती है। लेकिन अगर ये VACCINATION अभियान इस हद तक कामयाब हुआ है तो सर कम से कम आज की तारीख में उसी जनता की, उन्हीं आम लोगों की तारीफ भी बनती है। क्या कहिएगा?
बिल्कुल ठीक कहा आपने, उनकी तारीफ भी बनती है, लेकिन उनकी लापरवाही को अगर हम लोग उजागर नहीं करेंगे, सरकार नहीं करेगी, वो भी गलत है।
हाँ
जब आपके माध्यम से, टीवी के माध्यम से डॉक्टर समाज बार बार एक ही बात कह रहा है कि माँ अगर कोरोना से आपको बचना है तो तीन चीजें आपको अपनानी पड़ेगी, अपनानी चाहिए। मास्क के बिना घर से बाहर मत निकलिए, सोशल डिस्टेंस छह फुट की वो जरूर बनाइए और अपना हाइजीन रखिए। और उसके बाद सरकार ने आपको इंजेक्शन का एक कवच दे दिया, उसके बावजूद अगर जनता भीड़ के अंदर जाती है, मास्क नहीं लगाती है, तो उनको दोष देना हमारा फर्ज बनता है और उनको चेताना भी पड़ेगा कि आपके लिए हम इतनी पब्लिसिटी कर रहे हैं, इतनी चीजें कर रहे हैं, कम से कम आप भी सहयोग कीजिए।
हाँ।
जिन लोगों ने सहयोग किया वो आज बचे हुए हैं, जिन लोगों ने नहीं किया, देखिए अभी कोरोना के अंदर जो मैं एक डाटा पढ़ रहा था कि जो 80-90 डेथ में से जो 8 लोग जो है जो बचे थे, जो कहना चाहिए, उनको दोनों वैक्सीन लग चुके थे, बाकी को बिल्कुल एक भी वैक्सीन नहीं लगा था। अब इसी से पता लगा लीजिए, अगर वो वैक्सीनेट हो जाते तो हो सकता है बीमार भी ना पड़ते और उनको कोई परेशानी ना होती। तो माइल्ड सिम्टम्स आज अगर हो रहे हैं सिर्फ इसलिए कि आपको VACCINATION लगा हुआ है, आपकी एंटीबॉडीज बन गई हैं, आपको बीमारी हो रही है तो बहुत लाइट हो रही है, आप अपने आप 2-3 दिन में ठीक हो रहे हो, कुछ भी करने की जरूरत नहीं है।
जी।
तो हम जनता का सहयोग रहा भी है और कुछ लोगों का सहयोग नहीं भी रहा, तो जिनका नहीं रहा हम उनके लिए यही कहेंगे कृपा करके अपने आप को बचाना है तो इन तीन चीजों को फॉलो कीजिए, VACCINATION लगवाइए इमीडिएटली, अगर जरूरी नहीं है घर से बाहर मत निकलिए, निकलना है तो डबल मास्क लगा के निकलिए और थोड़ी सी दूरी बना के रखिए।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है ठीक है,
इन चीजों को आप अपनाएंगे। मैं फिर वैक्सीन के अलावा भी अगर कोई सोचे कि मैंने बूस्टर लगा लिया है अब मैं आजाद हो गया हूँ, कृपा करके गलतफहमी में मत रहना।
हाँ
बूस्टर लगाने के बावजूद भी आप बिना मास्क के घर से नहीं निकल सकते, मास्क पहनना होगा।
बिल्कुल, लोगों को इस बात को जहन में हर हाल में उतारना होगा। दीपक साहू जी वरिष्ठ चिकित्सक लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं। जाते जाते दीपक साहू जी, क्या कहना चाहेंगे आप खास तौर पर उन लोगों को जिन्होंने अब तक अपनी वैक्सीन की पहली डोज तक नहीं ली है? जरा समझा दीजिए उन्हें, जाते जाते संदेश पहुंचा दीजिए जाते जाते।
हाँ ठीक है, क्योंकि देखो ऐसे लोग बहुत हैं जिन्होंने भी फर्स्ट डोज नहीं ली है, मन के अंदर संकोच है कहीं मृत्यु नहीं हो जाए, कहीं कुछ ना हो जाए, कोई किसी पॉलिटिकल पार्टी की वजह से कुछ लोग भड़के हुए हैं। तो मैं उन सभी लोगों से ये आग्रह करना चाहूंगा कि अपनी अपनी वैक्सीन ले लें, क्योंकि आप देख रहे हो वैक्सीन का कितना अच्छा रिजल्ट मिल रहा है। आज सारे लोग बचे हुए हैं एक माइल्ड सिम्टम से, Omicron से पूरा देश लड़ रहा है और मृत्यु भी बहुत कम हो रही है। तो सभी जो रह रहे हैं अपना रजिस्ट्रेशन करके कोविन पोर्टल ऐप में जाके अपना रजिस्ट्रेशन करें और अपनी वैक्सीन जो है तुरंत ले लें। कोई भी इसमें सिम्टम आने की संभावना नहीं है, कोई भी ऐसा नहीं है कि आप कुछ कोई दिक्कत होगी, कोई मौत होगी, ऐसा कुछ नहीं है, अभी तक ऐसा नहीं देखा गया। हाँ, वैक्सीन लगने के बाद इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज पेशेंट्स के अंदर कुछ ना कुछ सिम्टम आ जाते हैं, वो भी ज्यादा नहीं, फीवर आता है और फीवर आने पर आप पैरासीटामोल लेके किसी डॉक्टर से कंसल्ट करके आप ठीक हो सकते हो।
ठीक है,
और 1000 में से एक पेशेंट में ऐसा होता है, तो घबराए नहीं, नंबर आने पे अपनी वैक्सीन ले लें और इस देश का सहयोग दें कोविड फ्री होने में।
बिल्कुल। और इस तरह से इस VACCINATION अभियान को और तेजी के साथ आगे बढ़ाने में सहयोग करें। बहुत बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर दीपक साहू, बहुत बहुत शुक्रिया आपका डॉक्टर DR राय हमारे साथ जुड़ने के लिए, समय निकालने के लिए, इस चर्चा में शामिल होने के लिए। तो VACCINATION अभियान को आज पूरा 1 साल हो चुका है, ऐसे में अब तक हमने काफी कुछ अचीव किया है। ये बड़ी उपलब्धि हमारे देश के लिए बताई जा रही है। 157 करोड़ डोजेस लगाई जा चुकी है। अभी ये लंबा सफर है, हार नहीं माननी है, थकना नहीं है और खास तौर पर उन लोगों को भी हमें अपने साथ लेकर चलना होगा जिन्हें वैक्सीन की एक डोज भी अब तक नहीं लग पाई है, क्योंकि वो लोग हमारे ही लोग हैं, अपने ही लोग हैं, वो कहीं पीछे ना छूट जाए, कहीं वो कोरोना के संक्रमण की जद में आकर अपनी जान से हाथ ना धोने पाए। इसके मद्देनजर उन्हें भी जागरूक करते हुए उन्हें भी अपने साथ आगे लेकर चलना होगा और धार के साथ इस VACCINATION अभियान को अभी और आगे ले जाना होगा। फिलहाल मेरे साथ इस चर्चा में जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। आप बने रहे Jantantra tv के साथ। नमस्कार।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.
Download कीजिए Jantantra tv ऐप को, जो कि अवेलेबल है गूगल प्ले और ऐप स्टोर पर। अधिक जानकारी के लिए अभी डाउनलोड करें।